आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel में। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकॉन क्लिक करें। पुराने हैं फिर भी इसे चेक कर लीजिएगा, बेल बटन आपने प्रेस करके रखा है कि नहीं। इस वीडियो को पूरा देखें। आज मैं आपके लिए नया रोम लेके आया हूं जिसका नाम है ब्लिस्म ओएस। तो ब्लिस्म ओएस वैसे बहुत लेट आता है और ज़्यादा अपडेटेड नहीं आता है, बट इसका फर्स्ट Android 12.1 का बिल्ड हमारे पास आया है। इस वीडियो पे हम आगे बढ़ेंगे, उससे पहले प्लीज़ आप मुझे सोशल प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर लें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ज़रूर से चेक करें और आई बटन को भी। वीडियो पूरा देखें जिससे मुझे हेल्प मिलती है मेरे चैनल को ग्रो करने पे, क्योंकि मेरा YouTube channel अभी तक मोनेटाइज नहीं हुआ है और ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी यूट्यूबर के लिए, क्योंकि उसके बगैर यूट्यूबर अपने चैनल्स को इम्प्रूवमेंट नहीं कर पाता है। हम आते हैं अपने रोम पे। ब्लिज्म रोम जो है ये 15.6 इसका वर्जन हमारे पास आया है, जिसका कोड नेम आया है आर्काइडिया, और ब्लिज्म डिवाइस यानी कि हमारा फ़ोन का जो डिवाइस है वो है Redmi Note 4 code name Mido. Build status unofficial है और 21 जून का बिल्ड हमको मिला है। अब मैं आपको इसका अबाउट दिखा देता हूँ। Android 12 है, 5 जून का सिक्योरिटी पैच है, 1 जनवरी का प्ले सिस्टम अपडेट है, कर्नल 4.9 जीलॉस का यूज़ किया गया है, सी लिनक्स जो है वो इन्फोर्सिंग है। अब हम आते हैं, ये ब्लिज्म ओएस का डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर है। लेफ्ट साइड पे आपको गूगल पेज मिल जाएगा, क्योंकि ये जो रोम है ये एक जीएफ बिल्ड आया है हमारे पास, तो जीएफ बिल्ड में आपको मालूम है गूगल लोड होके आता है। राइट साइड पे जो आप ऐप इंस्टॉल करेंगे वो आ जाएगा। स्वाइप अप करके दिखाऊं तो आपको इतने प्री इंस्टॉल ऐप देखने को मिलेंगे जीएफ बिल्ड के कारण, जिसको आप एक्सेस कर सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। अगर मैं क्विक टाइल्स दिखाऊं तो आपको ट्रेडिशनल Android 12 का क्विक टाइल्स देखने को मिल जाएगा। एडिट पे जाके अपने हिसाब से आप और बढ़ा लीजिएगा इसे, या कम ज़्यादा या रीसाइज रीअरेंज जो भी आपको करना है वो कर सकते हैं। स्वाइप अप करके दिखाते हैं। डायलर गूगल का है, कोई कॉल रिकॉर्डिंग नहीं मिलने वाला है। प्ले स्टोर आपको सर्टिफाइड मिलेगा। गूगल फोटोज़ ऐप जो है वो अनलिमिटेड मिलेगा, आप देख सकते हैं यहाँ पर अनलिमिटेड मिल रहा है, तो अच्छी बात है। कैमरा जो है ग्रेफीन ओएस का दिया गया है। मैंने जी कैम भी टेस्ट किया है 8.1। वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक दे दूंगा मैं, अगर आप उसे यूज़ करना चाहते हैं तो उसे यूज़ कीजिए, या फिर ग्रेफीन ओएस का कैमरा सिस्टम यूज़ कर सकते हैं। बाकी आपको पूरा आइकॉन देख के ही समझ में आ जाएगा। मोस्टली सबका सब जो है वो जी ऐप वाला ऐप है, यानी कि गूगल ऐप्स आपको दिया गया है। अबाउट जो है अबाउट पे आप देख लिए हमारा डिवाइस का यहाँ डिटेल आ रहा है, Redmi Note 4, Android 12, BlissOS 16.1। ये बेसिक उनके कॉन्टेक्ट डिटेल्स आ रहे हैं। यहाँ पर अगर आप डिवाइस पे जाएंगे तो जो ब्लिज्म रोम है कौन-कौन से डिवाइस के लिए अवेलेबल है, ये पूरी लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे सभी डिवाइसेस के नाम के साथ, और इनके होम पेज पे आप जाके कर सकते हैं। डेवलपर, उनके टीम मेंबर्स को आप देख लीजिएगा। मोस्टली इसमें फॉरेन के टीम मेंबर्स ज़्यादा रहते हैं, हमारे आउटसाइडर इंडिया के बाहर के। और यहाँ पर मेंटेनर की बात करें तो मेंटेनर में भी काफ़ी मेंटेनर है जो पर्टिकुलर एक एक डिवाइस के लिए मेंटेनर का काम करते हैं, और कुछ एक आध यूज़र्स है जो ज़्यादा डिवाइस के लिए भी रोम को मेंटेन करने का काम करते हैं। अब हम आते हैं अपने रोम के सेटिंग्स पे। तो सेटिंग्स पे हमें चलना है और इसमें आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा ब्लिसीफाई। ब्लिसीफाई जो है इसमें आपको रोम का पूरा सेटिंग्स देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले मैं आपको मिसलेनियस पे लेके चलता हूँ। मिसलेनियस में आपको गेम स्पेस मिल रहा है, साथ ही साथ यहाँ पर आपको बाकी जो चीज़ देखने को मिलता है वो आप देख लीजिएगा। गे-, केवल गेम स्पेस का मज़ा आप यहाँ से ले सकते हैं। बाकी आप तो इतने एक्सपर्ट हैं ही, और हम, आ, आप मेरे चैनल पे कंटिन्यू होके काफ़ी एक्सपर्ट हो गए होंगे I think. तो ये एक, एक एक मेनू आपको खोल के दिखाने की ज़रूरत नहीं है, आप नाम से ही समझ सकते हैं कि आपको किस टाइप की सेटिंग्स यहाँ पर मिलेंगी। फ़ोन का जो रोम का एनिमेशन है उसको बंद चालू कीजिए, बटन का सेटिंग है, जेस्चर का सेटिंग है, lock screen, notification, power menu, quick tiles, status bar, themes के सेटिंग्स आपको यहाँ पर मिलते हैं। और बाहर के जो मेनू हमें डिफ़ॉल्ट एंड्रॉयड 12 वाले यूज़र इंटरफेस वाले मेनू मिल, देखने को मिलता है जो गूगल की तरफ से आता है। तो यहाँ पर हमें बताने लायक कुछ नहीं है। डायरेक्ट अगर मैं आपको बैटरी पे लेके चलूँ तो बैटरी बैकअप अच्छा है, 66% बैटरी में भी साढ़े बारह घंटा बैटरी बैकअप आप यहाँ पर देख सकते हैं। बट बैटरी एक डिफरेंट टॉपिक है, डिपेंड करता है, वेरी करता है आपका डिवाइस, आपके यूजेस पैटर्न, आपके फ़ोन के कंडीशन के हेल्थ के अकॉर्डिंग। बट मेरे रिव्यू पैटर्न पे मेरे, मुझे जो मिला है मैं उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ कि बैटरी बैकअप अच्छा है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से स्टोरेज की बात करें तो आपको थ्री जी बी वेरिएंट पे सेवन पॉइंट फाइव जी बी का यूज़, यूज़ करता हुआ मिलेगा डिवाइस, और फोर जी बी वेरिएंट पे एट पॉइंट फाइव जी बी का। क्योंकि ये जो डिफरेंस है आप यहाँ पर कैलकुलेट कर लीजिएगा, टोटल करना है आपको, बस वही है। डिस्प्लेस, एसेबिलिटी, सिक्योरिटी पे चलते हैं। यहाँ पर आपको मैं बता दूं फ़ोन का रोम नॉट इनक्रिप्टेड है, यानी कि जब आप इस रोम को ऑरेंज फॉक्स रिकवरी से फ्लैश आउट करेंगे उसके बाद आपको फॉर्मेट डेटा क्लिक नहीं करना पड़ेगा, जिससे कि आपका जो इंटरनल डेटा है वो सेफ एंड सिक्योर रहेगा, तो डिलीट होने का कोई रिस्क आपके लिए नहीं है। इससे आगे चलते हैं, यहाँ पर डिजिटल वेलबींग वर्किंग, वर्किंग है। सिस्टम्स पे अगर हम चलें तो फर्स्ट बिल्ड आया है ब्लिज्म ओएस का, Android 12 के लिए, उसके बावजूद हमें यहाँ पर अपडेटर देखने को मिलता है, जो कि अच्छी बात है। फिलहाल हमारे पास जो अपडेटर है लेटेस्ट बिल्ड के साथ आया है, तो नेक्स्ट ओटीए जब हमें मिलेगा नेक्स्ट मंथ के सिक्योरिटी पैच के साथ, होपफुली उसका ओटीए यही डिटेक्ट हो जाएगा। अगर किसी कारणवश नहीं होता है तो आप डर्टी फ्लैश कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। इससे बाहर चलते हैं, यहाँ पर आपके लिए कुछ नहीं है बताने लायक। मैं आपको एक बार अबाउट और बता देता हूँ। जो ब्लिस में ओएस है वो 15.6 है, जिसका कोड नेम आर्काइडिया है, Redmi Note 4 code name Mido के लिए 21 जून का बिल्ड है। जो Android 12 है, 5 जून का सिक्योरिटी पैच है, कर्नल 4.9 जीलॉस यूज किया गया है, सी लिनक्स जो है इन्फोर्सिंग बेस्ड है। इसके अलावा इस रोम पे अच्छा बिल्ड आया है, ज़्यादा कोई मेजर ग्लिच, बग, हैंग इस टाइप का देखने को नहीं मिला है फर्स्ट Android 12 बिल्ड होने के बावजूद भी। तो आप अगर चेकआउट करना चाहते हैं तो आराम से इस रोम को चेक कर लीजिएगा, आपको हो सकता है ये रोम पसंद भी आ जाए। आप इसमें एक छोटा सा बग बता देता हूँ, physical navigation button light working नहीं है। मैं इसे नोटिस भी नहीं करता हूँ क्योंकि ये छोटे मोटे चीज़ इग्नोर करके चलने पड़ते हैं, बट आप लोगों को अगर नोटिस करना ही है तो आप लोगों के लिए मैं क्लेरिफाई कर दिया हूँ। तो इस तरीके का जो रोम का रिव्यू है और आने वाले नेक्स्ट रोम्स की वीडियो, इंटरेस्टिंग अदर कैटेगरीज के भी वीडियोस के लिए प्लीज़ मेरे चैनल पे आप कंटिन्यू रहिए, ये मेरा रिक्वेस्ट है और आपको मेरे चैनल पे अच्छे कंटेंट देखने को मिलेंगे। तब तक के लिए अब हम मिलेंगे अगले वीडियो पे। Thank you, have a nice day.